हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं U-SCORE CLASSES में। और आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक पे वीडियो लेके आया हूं, जो कि आजकल मीन्स नए नए तरीके के Frauds आ रहे हैं। डिजिटल ट्रांजैक्शन क्योंकि बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो डिजिटल Frauds या फिर cyber crimes जो हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। किस तरीके से आपको जो है प्रिवेंट करना है, किस तरीके से जो है आपको फ्रॉड को मैनेज करना है, ये हम लोग आज की वीडियो में बात करेंगे। तो आज का टॉपिक है prevention against cyber crime and fraud management. तो देखिए, फ्रॉड जो है डिजिटल वो बढ़ रहा है क्योंकि डिजिटल ट्रांजैक्शंस बढ़ रही है। और मेथड्स क्या हैं इसके, अलग-अलग मेथड्स हो सकते हैं। आपको हो सकता है phone कॉल आए, हो सकता है कोई मैसेज आए, हो सकता है आपको ईमेल पे कोई जो है इस तरह का लिंक आए, हो सकता है आपको फिजिकली कोई फ्रॉड हो जाए जैसे एटीएम वगैरह के फ्रॉड होते हैं, या फिर Online आपके क्रेडेंशियल्स जो है वो चुरा लिए जाए। तो हर तरीके से जो है आजकल मीन्स कोशिश की जा रही है हैकर्स से या फिर फ्रॉड फ्रॉडर्स से कि किसी भी तरीके से पब्लिक के क्रेडेंशियल्स या मनी, हार्ड अर्न मनी को जो है चुरा लिया जाए। ठीक है, अब Victim जो होते हैं वो आ, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो Victim जो है नोन या अननोन नोन हो। ठीक है, वो अननोन भी होते हैं। जैसे रैंडमली phone कॉल आपको आते हैं जो है डिटेल्स बताने के लिए कि आप ये डिटेल बताइए, आपका बैंक अकाउंट बंद हो गया। वो ज़रूरी नहीं है कि उनको आपका नंबर पहले से ही पता हो, वो कोई भी random नंबर जो है डायल करते हैं कई बार, और अगर लग जाता है that is good for them. तो अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ कि क्या आपको ऐसी सिचुएशंस में करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, जितनी भी चीज़ें मैं बताता हूँ अगर आप वो सब फॉलो करेंगे तो 90 टू 95% जो है आप इन फ्रॉड से बच सकते हैं। 100% मैं नहीं कह सकता क्योंकि हर दिन जो है एक नए तरह का फ्रॉड सामने आता है। हाँ, मुझे तो अभी मतलब अभी सुनने में भी आया था, जैसे लॉकडाउन था तो अ, अ, जो वाइन थी उनकी शॉप्स बंद थी, तो फ्रॉड करने वाले इस हद तक भी चले गए कि उन्होंने लोगों को कॉल करके कहना शुरू कर दिया कि हम जो है घर पे डिलीवरी कर रहे हैं वाइन की, आप जो है 500 रुपीज़ इस अकाउंट में या इस मोबाइल में मोबाइल के थ्रू वॉलेट में भेज दीजिए, हम आपका वाइन डिलीवर कर देते हैं। बाद में इस फ्रॉड का पता लगा, तब गवर्नमेंट को बोलना पड़ा कि देखिए हम, हम जो है लॉकडाउन के प्रति सख्त हैं, कोई भी इस तरह की डिलीवरी या कुछ भी चीज़ें चालू नहीं है। तो आ, हम बात करेंगे आज do and Don'ts की कि क्या आपको चीज़ें करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम, अगर आपके पास कोई कॉल आता है, ठीक है, कॉल आता है कोई, बिल्कुल ये लोग बहुत ही प्रोफेशनली बात करते हैं, एकदम कुछ वर्ड्स इन्होंने पिक किए हुए, ऑल्दो होते हैं फिफ्थ क्लास या फिर टेंथ क्लास फेल होते हैं, बट हाँ इन लोगों को पता होता है कि किस तरीके से जो Victim है उससे बात करनी। जब भी आपके पास कोई कॉल आती है तो आपको सबसे पहले क्या करना है, पहली तो चीज़ अपने दिमाग में ये ध्यान रखिए, बैंक हमेशा ये बोलते हैं कि ऑल्दो कुछ और भी आजकल नए केस आने लगे हैं, बट मोस्ट फेमस कि हम जो है इस ब्रांच से बोल रहे हैं, इस बैंक से बोल रहे हैं, आपका जो है कार्ड ब्लॉक हो गया है, आपका जो है अकाउंट फ्रीज हो गया है, हम कार्ड आपके अकाउंट को बंद कर रहे हैं, आप जो है अपनी कार्ड की डिटेल्स बता दीजिए। तो एक चीज़ देखिए अपने दिमाग में बैठा लीजिए हमेशा के लिए, या आप कभी ब्रांच में भी गए हैं, बैंक में विजिट भी करते हैं, तो वहाँ पे मोटे मोटे अक्षरों में लिखा होता है कि bank never ask you to share your credentials या फिर डिटेल। बैंक आपको कभी भी किसी भी चीज़ के लिए फ़ोन नहीं करता है, स्पेशली जो है इस तरह की चीज़ों के लिए कि आप अपना OTP बता दीजिए, आप अपना जो है क्या कहते हैं पिन नंबर बता दीजिए, आप अपना एटीएम का नंबर बता दीजिए। फ़ोन पे वो आप लोगों से कभी भी नहीं पूछेंगे। अगर बैंक से कॉल भी आता है तो वो आपको फ़ोन पे नहीं पूछेंगे, वो आपको ब्रांच विजिट करने के लिए बोलेंगे। तो आपको क्या करना है, अगर वो बोलता है कि मुझे फ़ोन पे ये डिटेल्स बता दीजिए, तो पहले तो मना कर दीजिए, कॉल कट कर दीजिए और इसकी जानकारी जो है आप ब्रांच में विजिट करके लीजिए कि मेरे पास इस तरह का कॉल आया था तो क्या आपके यहाँ से आया है, ठीक है। क्योंकि आपकी ब्रांच अगर कॉल करती है तो वो आपको ब्रांच में ही बुलाएगी, ठीक है। तो आपको करना क्या नहीं है कि आपको डिटेल्स कभी भी शेयर नहीं करनी है अपनी कोई भी डिटेल। देखिए कोई भी हुई, चाहे आधार नंबर हुआ आपका, आपकी आइडेंटिटी प्रूफ्स हुए, आपकी जो है एटीएम नंबर हुआ, आपका जो है Credit card number हुआ, आपका जो है पिन हुआ, OTP हुआ, CVV हुआ, एटीएम वॉलेट का पिन हुआ, कुछ भी आपको शेयर नहीं करना है कभी, ये ध्यान रखिए। अब दूसरी चीज़, <coughs> दूसरा पॉइंट मैं आता हूँ कि अगर आप कोई technology यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप मान लीजिए यूपीआई यूज़ करना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप चीज़ क्या कीजिए, यूपीआई यूज़ करने से पहले उससे रिलेटेड Frauds किस तरीके से वो होते हैं, उनका modus operndai कि किस तरीके से फ्रॉड हो सकते हैं यूपीआई में, वो अच्छे तरीके से जान लीजिए। यूपीआई को किस तरीके से ऑपरेट करना है, किस तरीके से चलता है, वो बहुत अच्छे से जान लीजिए, तब आप जो है उसको यूज़ कीजिए। तो आप जो है इन चीज़ों को सीखिए पहले और उसके बाद उस technology को यूज़ कीजिए। एक तो कोई भी technology आप यूज़ करने से पहले जो है उसके बारे में जानकारी ले लीजिए। अब जानकारी लेने में भी आपको ध्यान रखना है। देखिए ऐसा नहीं है कि आप किसी भी स्ट्रेंजर से जानकारी लें। मान लीजिए आप एटीएम यूज़ कर रहे हैं पहली बार, ठीक है, आप किसी एटीएम में जाएं और किसी भी स्ट्रेंजर से उस एटीएम को बताइए कि कैसे यूज़ करना है। इस तरह की चीज़ें आपको नहीं करनी है। किसी भी स्ट्रेंजर से कोई भी जानकारी आपको नहीं लेनी है। जो पर्सन ट्रस्टवर्दी हो या लोकल हो या वहाँ पे एटीएम है तो अगर बैंक का कोई एम्प्लॉय हो तो उससे आप हेल्प ले सकते हैं। किसी भी अनजान पर्सन से आपको हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, ये चीज़ें आपको नहीं करनी है।
अब तीसरा है फ्रेंड्स, अगर आप मोबाइल banking या इंटरनेट banking यूज़ करते हैं तो हमेशा अपनी जो है ट्रांजैक्शन लिमिट्स सेट करके रखिए। कभी भी जितना यूजुअली आप ट्रांजैक्शन करते हैं आप उसकी लिमिट सेट कर दीजिए। अगर आपको कभी हायर जो है अमाउंट की ज़रूरत हो तो उसको आप इजीली चेंज कर सकते हैं ताकि आप फ्रॉड से बचेंगे। छोटा मोटा फ्रॉड अगर हो तो that can be absorb, but अगर आप ट्रांजैक्शन लिमिट सेट नहीं करते तो आपके साथ जो है बड़ा फ्रॉड भी हो सकता है। उसके अलावा जो है मोबाइल banking में आपको जो है ऑप्शंस दिए जाते हैं कि आप international banking, domestic, POS, ATM इस तरह की सर्विसेज को जो है स्विच ऑफ मीन्स ऑफ या ऑन रख सकते हैं। अगर मान लीजिए आप international banking use, international transactions use ही नहीं करते हैं तो आप, आपको, आपके लिए अच्छा रहेगा कि हमेशा उनको जो है ऑफ मोड में रखें, ठीक है, ताकि कभी भी कोई बाहर पे आपका कार्ड जो है मिसयूज़ ना हो सके। इसके अलावा मान लीजिए आप पीओएस में कभी कार्ड स्वाइप नहीं करते हैं, सिर्फ आपको एटीएम से मतलब है, आपको एटीएम से मनी विड्रॉल करनी है सिर्फ, तो उसमें पीओएस ट्रांजैक्शंस को भी आप जो है ऑफ रख सकते हैं। तो हमेशा आप अपने मोबाइल से अपनी ट्रांजैक्शंस, मोबाइल banking से जो है अपने कार्ड्स की ट्रांजैक्शंस को और या फिर उनके यूज़ को जो है लिमिट करके रखिए। अब इसके अलावा जो है एक बहुत ही कॉमन और हर जगह आपको ज़रूर मिलेगा कि आपके पासवर्ड्स जो हैं वो बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। password जो है आपका वो मिक्सचर होना चाहिए वर्ड्स का, मीन्स अल्फ़ाबेट्स का, ठीक है, नंबर्स का और स्पेशल कैरेक्टर्स का। बहुत ईजी होते हैं बनाने, बट हाँ आ, बहुत सारे लोग जो है जनरली अपने मोबाइल नंबर को अपना password रख लेते हैं, अपनी गर्लफ्रेंड के नंबर को जो है अपना password रख लेते हैं। तो इस तरह के काम मत कीजिए। जो आ, आपके लिए सेफ्टी है उसको, उसका ध्यान रखिए। जो आपकी सेफ्टी है तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड्स जो है यूज़ कीजिए हमेशा, कॉमन नहीं जैसे आपका नाम है उसके पीछे वन टू थ्री लगा दिया आपने, तो इस तरह के पासवर्ड जो है वो यूज़ मत कीजिए, ठीक है। अब जो पांचवी चीज़ है वो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके साथ कभी फ्रॉड होता है तो उस केस में क्या करें, या फिर मान लीजिए एक प्रोबेबल फ्रॉड होने वाला है और आपको पता है आपको किसी की हेल्प चाहिए, तो आप हमेशा उसके लिए कस्टमर केयर्स का या इमरजेंसी जो नंबर्स हैं उनको अपने पास रखिए। मान लीजिए आपका एटीएम कार्ड जो है किसी ने चुरा लिया या गुम हो गया, ठीक है, तो ऑब्वियसली उसके साथ जो है या किसी ने चुरा ही लिया है आपका पिन देखने के बाद, तो ऑब्वियसली उसका जो है यूज़ होगा, तो आप उसे ब्लॉक करा सके कस्टमर केयर से बात करके, या फिर इमरजेंसी मोबाइल नंबर्स जो बैंक द्वारा दिए जाते हैं ऐसे, या फिर मैसेज की जो है सेवाएँ आपको दी जाती है, तो इस तरह की सारी जानकारी अपने पास रखिए कि आप एक प्रोबेबल फ्रॉड को रोक सके, ठीक है।
अब दूसरी चीज़, अगर मान लीजिए आपके पास साथ फ्रॉड होता है, देखिए एक फ्रॉड इस तरह का भी कुछ हुआ है या होते हैं, जैसे मान लीजिए कि पहले आपको बोला गया कि आप जो है अपना फ़ोन पे का ये पिन टाइप कीजिए, मैं आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड भेज रहा हूँ। उसके बाद जो है वो जब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डेबिट हो जाते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि अरे गलती से डेबिट हो गया, आप मुझे पेटीएम का दीजिए, मैं या फिर पेटीएम का दीजिए, मैं आपको दोबारा पेटीएम में भेजता हूँ, ठीक है। तो वहाँ से भी वो डेबिट कर लेते हैं। देखिए अगर कोई भी fraudcall आपके पास आती है और आपको पता लग जाता है कि ये फ्रॉड है, तो वहीं पे उसको ब्लॉक कर दीजिए। उनके साथ बहस करने की, उनके साथ टाइम स्पेंड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। समझदारी इसी में है कि उसी को तुरंत कट कीजिए, ब्लॉक कीजिए और उस नंबर को रिपोर्ट कीजिए साइबर सेल में, राइट। ये है समझदारी, उनके साथ ज़्यादा उलझने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब नेक्स्ट जो है आपको क्या आ, क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, देखिए ऑनलाइन भी बहुत सारे Frauds होते हैं, ठीक है, फिशिंग वगैरह होती है, तो उसके लिए आपको जब भी कोई वेबसाइट विजिट करनी है तो उसका यूआरएल आप कोशिश कीजिए खुद टाइप करें। जैसे गूगल पे आपको जाना है W W W dot Google dot com, आप खुद से टाइप करेंगे। ये एक एग्जाम्पल है, बट जो सेंसिटिव साइट्स हैं जहाँ पे आप अपने क्रेडेंशियल्स डालने वाले हैं या फिर जनरली बैंक की वेबसाइट जब आप विजिट करते हैं तो उन पे जो है आप अगर उसको टाइप करके ही विजिट करें तो अच्छा रहता है, क्योंकि कभी-कभी या फिर आपकी फेसबुक की साइट्स जो है वो कुछ जो है साइट्स इसी तरह की, जैसे फेस के कुछ वर्ड्स में एक्सचेंज कर दिया जाएगा, फेस एफ ए ई सी कर दिया जाएगा और बुक आपको लगेगा बिल्कुल सेम साइट है, और बट आपके क्रेडेंशियल्स जो है वो सारे एक अदर साइट पे जाके आपको क्रेडेंशियल्स डालेंगे, वो चोरी हो जाएंगे। तो हमेशा जब भी आप कोई वेबसाइट विजिट करते हैं वहाँ पे क्रेडेंशियल डालने से पहले उसके यू आर एल को जो है वर्ड बाय वर्ड चेक ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है online fraud से बचने के लिए? पहला कि अनट्रस्टेड वेबसाइट्स को विजिट ना करें, ठीक है। विजिट करनी है तो मैंने आपको बता दिया है, बट जो वेबसाइट्स आपके काम की नहीं है उनको विजिट ना करें। दूसरी चीज़, कभी भी आपके मोबाइल में बहुत सारी एप्लीकेशन जो अननोन एप्लीकेशंस होती है वो आपसे परमिशंस मांगती है, तो ध्यान रखिए परमिशन उन्हीं एप्लीकेशन को दें जो कि ट्रस्टवर्दी है, ठीक है, जो कि बहुत ही नोन एप्लीकेशन है, ट्रस्टवर्दी हैं, तो उन्हीं एप्लीकेशंस को आप अगर रिक्वायर्ड है तो परमिशन दीजिए, अदरवाइज परमिशन मत दीजिए। पब्लिक वाईफाई को कभी यूज़ मत कीजिए, ठीक है। अगर कहीं पे भी आपको वाईफाई ओपन मिल जाता है तो उसको यूज़ मत कीजिए, वो भी काफ़ी हार्मफुल होता है। इसके अलावा जो चार्जिंग स्पॉट्स आपको दिए जाते हैं वहाँ पे केबल लगी होती है ऑलरेडी, तो उन केबल्स को यूज़ मत कीजिए। आप, आप अपना प्रॉपर चार्जर ले जाके कहीं यूज़ कर सकते हैं, बट अदर किसी केबल से जो है आप चार्जिंग पॉइंट्स पे चार्ज मत कीजिए, ठीक है। उसके अलावा जो है आप जनरली क्या करते हैं, टाइम ज़्यादा ना लगे, इससे बचने के लिए आप अपनी कार्ड्स की डिटेल जो है वो सेव कर देते हैं, सेव कर देते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम पे debit करने के लिए आपको ईजिली मिल जाए। देखिए ऐसा मत कीजिए, हो सकता है आपको 10 सेकंड 15 सेकंड अलग लग जाए और लग जाए, बट आप फ्रॉड से बचे रहेंगे, ठीक है। अब <clears throat> इसके अलावा जो है आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है जो कि मेल्स में या मैसेजेस में जनरली होता है, आपको लिंक प्रोवाइड किया जाता है कि 25,000 की आपकी लॉटरी लगी है, 25 लाख की लॉटरी लगी है या इतने की लॉटरी लगी है, या फिर जो है आप इस लिंक पे जाइए। तो बहुत सारे लिंक आपको दिए होते हैं, इन लिंक्स को कभी भी टच मत कीजिए, कभी भी टच मत कीजिए जिस लिंक के बारे में आपको नहीं पता है, ठीक है। तो <clears throat> जो लिंक आपके काम का नहीं है उसको आप टच नहीं कीजिए। आपको सेफ्टी के लिए इनकॉग्निटो मोड जो है गूगल में जो है इनकॉग्निटो मोड होता है उसको यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे आपकी हिस्ट्री या फिर बाकी सारी चीज़ें जो है वो सेव नहीं होती। नेक्स्ट फ्रेंड्स, एक हम जो एजुकेटेड सोसाइटी है या फिर जो लोग पढ़े लिखे हैं, जो समझते हैं चीज़ों को, उनको करनी ज़रूरी है, वो है कि अगर आपको Frauds के बारे में पता है तो उसकी जानकारी आगे भी डिलीवर कीजिए। Not just educated society, सिर्फ जिनके साथ Frauds हुए हैं या जिनके जिनको जानकारी है पोटेंशियल फ्रॉड जो होने वाले हैं उन लोगों के साथ उनको बचाया जा सके, वो जानकारी उन तक पहुंचाइए, ज़रूर पहुंचाइए। सिर्फ अपने तक लिमिट मत रखिए कि फ्रॉड आपके साथ हुआ तो आ, मैं जो है हम फ्यूचर के लिए सतर्क रहूँगा। उस चीज़ को जो है आप 100 लोगों में, 200 लोगों में पहुँचाइए, वो आगे पहुँचाएंगे ताकि बहुत सारे लोगों को नए Frauds के बारे में बताया जा सके, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको एक नहीं करने वाली है वो ये है कि रूमर्स में जो है ज़्यादा बिलीव नहीं करना है। किसी भी, कोई भी चीज़ ऑथेंटिक है नहीं है, उसको उसकी ओरिजिनल वेबसाइट पे जहां आपको जानकारी मिल सके वहां पे जाके चेक कीजिए। किसी भी रूमर को फैलाने की ज़रूरत नहीं है या उस पर बिलीव करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये थे फ्रेंड्स जो पॉइंट्स आपको करने वाले हैं और नहीं करने वाले हैं, हमेशा ध्यान रखने वाले। अब तीन चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि बहुत ज़्यादा मेन है। कभी भी आपके पास कोई कॉल या कोई भी चीज़ हो उसमें आपको सबसे पहले क्लिक कर जानी चाहिए ये तीनों चीज़ें। पहली जो मैं आपको बता भी चुका हूँ कि बैंक आपको कभी भी कॉल नहीं करता किसी भी password के लिए, किसी भी एटीएम के लिए, किसी भी CVV के लिए, किसी भी पिन के लिए, किसी भी आधार कार्ड नंबर के लिए, किसी भी केवाईसी अपडेशन के लिए Online, कि आपका Online केवाईसी अपडेशन होता है, इसके लिए कभी भी बैंक आपको कॉल नहीं करता। बैंक आपको अगर कॉल करता है तो वो आपको branch में विजिट करने के लिए बोलेगा, कभी भी आपको ये नहीं बोलेगा आप phone पे मुझे सारी डिटेल्स बता दीजिए, ठीक है। और आपकी भी समझदारी बनती है कि phone पे आप डिटेल्स ना बताएं, आप branch सबसे पहले जाके विजिट करें। दूसरा नंबर, दूसरा पॉइंट है फ्रेंड्स कि ATM number, CVV number, PIN, UPI PIN, ठीक है, आपका एटीएम का पिन, यूपीआई का पिन, ठीक है। इसके अलावा जो है आ, आ, क्या कहते हैं आपका आधार नंबर, ये सारी चीज़ें जो है ये आपके अकाउंट को डेबिट करने के लिए यूज़ होती है, आपके खाते में से पैसा निकालने के लिए यूज़ की जाती है। कभी भी आपके खाते में पैसा पहुंचाने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। आधार नंबर की हो सकती है, बट हाँ, और जो है मोबाइल OTP वगैरह उन उस टाइम पे जो है आपको ये OTP का ध्यान रखना है, आपको जो है पिन नंबर का ध्यान रखना है, आपको जो है कार्ड नंबर का ध्यान रखना है, CVV का ध्यान रखना है कि इन चीज़ों को तो कभी भी आप ये सोच के मत बताइए कि मेरे खाते में पैसे आने वाले। कभी भी अकाउंट को क्रेडिट करने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। तीसरी चीज़ फ्रेंड्स, आजकल एक फ्रॉड जो है काफ़ी फेमस हो रहा है कि आपके मोबाइल पे मैसेज आता है और आपको बोला जाता है कि आपकी 25 लाख की लॉटरी लग गई है, इतने की लॉटरी लग गई है। जब आप बात करते हैं, आपकी फ़ाइल बनती है, सब कुछ होता है, फिर एंड में आपको बोला जाता है कि देखिए 25 लाख अमाउंट है, ट्रांजैक्शन जो है सेट हो चुकी है, अब आपको TDS पे करना है कि इतना अमाउंट जो है 16-17 हज़ार TDS है, आप उसको पे कर दीजिए और यहाँ से हम जो है फंड को रिलीज़ कर दें। देखिए फ्रेंड्स, पहली तो बात बता दूँ TDS क्या है। TDS जो भी कंपनी आपको रेमिट करेगी पैसा, उसको पे करना होता है, ठीक है। आपका कहीं से पैसा आ रहा है वहाँ पे डिडक्ट होता है, कभी भी बेनिफिशियरी को वो TDS deduct नहीं कराना है। तो TDS फ्रेंड्स आपको कभी भी पे नहीं करना है। TDS जो है ऑलरेडी आपका डिडक्ट होके आपके पास अमाउंट, बैलेंस अमाउंट आपके पास आएगा, कंपनी जो है आपका TDS डिडक्ट करेगी। तो ये सारी चीज़ें जितनी भी मैंने बताई है, आई होप कि आप हमेशा ध्यान रखेंगे और 90 टू 95% फ्रॉड से जो है आप बच के रहेंगे। यस, एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि हमेशा जो है न्यूज़ में बने रहिए, कि इन चीज़ों को पढ़ते रहिए कि किस किस तरह के नए Frauds जो हैं आ रहे हैं और उनको उनकी जानकारी खुद तो रखिए ही और, और लोगों तक भी डिलीवर करते रहिए। होप सो कि आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो और अगर करने की भी कोशिश की जाए तो आप उससे बच सके। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो का एंड करता हूँ। तो thank you so much, take care, bye.